आगरा में सरवाधेट लोग की एड चैनल सीन्यूस की एड को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें सरोजिन आइडू मेडिकल कॉलेज में सोमवार से ओपिडी शुरू हो रही है अभी तीन घंटे ही मरीज देखे जाएंगे मरीजों के लिए दवाओं की सूची तयार की जा रही है सरोजिन आइडू मेडिकल कॉलेज में सोमवार से ओपिडी शुरू हो रही है अभी तीन घंटे ही मरीज देखे जाएंगे मरीजों के लिए दवाओं की सूची तयार की जा रही है शुक्रवार तक दवाएं प्राप्त हो गई हैं प्राचारे डॉक्टर संजे काला ने बताया कि सोमवार से सुबह 9 से 12 वजे तक OPD चलेगी दयसे आपने बताया को जो जनरल मरीज थे अस्तमा के रोगी थे शीयो पीडी किरोगी थे लंक कैंसर के रोगी थे और ग guar जो जो लोए रख़िर टेल्उटन के जैसे निमउनिय हो गई जन्रल कोल्ड फिलू वाले जो मरीज तो बहुत परिसाम हो रहे थे इन सब को देखते हुए हमारे होस्पिटल प्रसाशन ने और हम सब ने एक मीटिंग की थी और उसके तहट प्रदानाचारे महुदा ने इसी मंडे से 9-11 तक पर्चे बनेंगे और 12 बजे तक OPD देखे जाएंगे यह डिसाइड हुआ था एसन मेडिकल कॉलिज के टीवी रोग विशेशग्य और होडी डॉक्टर संतोश कुमार ने बताया कि एसन में मेडिसिन, सरजरी हड़ी रोग, तवचा रोग, दंत रोग, मांसेग रोग, वक्षेवंग शे रोग, नेत्र रोग, एन टी रोग विभाग में एक साथ मरीज देखे जाएंगे, सुबर नौ से ग्यारा बजे तक परचा बनेगा, परचे काउंटर से बनवा सकते हैं, या फिर टैली मेडिसिन पर फोन कर पंजी करन भी करा सकते हैं, टैली मेडिसिन भी संचालित रहीगी, मंगलवार को सभी विभागा दक्षों के साथ बैठक कर दवाईयों की सूची मांगी गई है, शुकुर्वार तक दवाएं OPD में उपलब्द करा दी जाएंगी युएस में देख रहा हैं, जो हालात हैं वो अच्छे नहीं हैं, इसलिए हम लोग को सतर्क होना चाहिए, सारी आम पबलिक को सोचना चाहिए, बगर मास्क लगा के ना निकलें, बजार जाना है तो भीड़ वाली जगों पर जाने से बचें, ऐसा नहीं है, आराम से पूरा संतोष कुमार ने बताया कि कोरोना वारिस की तीसरी लहर इसी महीने के अंत या फिर अगस में आने की आशंका जताई जा रही है, ऐसे में संक्रमन तेजी से बढ़ा, तो OPD फिर से बंद भी की जाएगी, यहां के स्टाफ को कोवीड वार्ड में लगाया जाएगा, अगर तीसरी लहर सामाने रही और ज्यादा मामले नहीं आए, तो OPD का समय भी बढ़ाया जाएगा, सी न्यूस के लिए लक्षमिरास सिंग की रिपोर्ट